हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कच्चे आलू का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। ये नाश्ता जितना दिखने में अच्छा लग रहा है, उतना ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। ये रेसिपी आप पूरा देखिएगा, आपको ये नाश्ता बहुत ही पसंद आने वाला है। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिया है दो कच्चा आलू, जिसको मैंने छील लिया है और अच्छे से धो लिया है। हमें जो है इसको करना है ग्रेट। तो मैं यहाँ पर मोटे वाले से मैं इसे ग्रेट कर रही हूँ। तो इसे ग्रेट करेंगे। ग्रेट करने के बाद हमें इसे धोना नहीं है, पहले ही हमें आलूओं को अच्छे तरीके से धो लेना है। तो इसी तरीके से मैं दोनों आलू को ग्रेट कर लेती हूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने दोनों आलूओं को कर लिया है ग्रेट। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और बारीक कटा हुआ इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च और थोड़ी सी डाल देंगे इसमें धनिया की पत्ती। आप अपने पसंद से कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, आप गाजर वगैरह कुछ भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप पोहा, जिसको मैंने दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो लिया था और ये काफ़ी अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गया है, तो इसको भी हम इसमें डाल देते हैं। फिर यहाँ पर डालेंगे दो चम्मच के लगभग मैदा, बाइंडिंग के लिए हम डाल रहे हैं। फिर इसमें डालेंगे हम एक चम्मच के लगभग गर्म मसाला, टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे। फिर इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, फिर इसमें डालेंगे चाट मसाला, जिससे हमारा नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगेगा, बहुत ही एक नाश्ते में टेंगी जैसा फ्लेवर आएगा। तो इसे मैं चम्मच की सहायता से पहले मैं इसे मिला देती हूँ। तो लेकिन मुझे ना इससे कंफर्टेबल नहीं लगता है, तो हमें इसका ना एक डो जैसा बनाना है। तो हमें बिल्कुल हाथों से इसे मैश करना है और यहाँ पर पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं होगा। अगर आपको लगे कि आपके यहाँ पानी की ज़रूरत है आपको, तो फिर आप ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मुझे पानी की ज़रूरत नहीं है। जो हमने आलू को ग्रेट किया था ना, आलू में पहले से पानी होता है, तो इसलिए हमें यहाँ पर पानी की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैंने बिल्कुल अच्छी तरीके से मिला कर डो बना लिया है। हाथों को क्लीन करके हाथों पे थोड़ा सा तेल लगाएंगे, फिर उसके बाद हम थोड़ा सा हाथों पे पोषण लेंगे और इसको हम इस तरीके से गोल बिल्कुल हम इस तरीके से लोई जैसा हम इसे बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, बाकी सभी को भी हम इसी तरीके से बनाएंगे। ये देखिए इसी तरीके से बिल्कुल, जिसको बनाना तो बिल्कुल ही आसान है, कोई भी इसे बना लेगा। ऑब्वियसली बनाना तो इसे है ही आसान। तो इसी तरीके से हम हाथों पर थोड़ा थोड़ा सा हम पोर्शन लेंगे और इसी तरीके से हम बनाते जाएंगे। और हाथों पे हम तेल इसलिए लगाते हैं क्योंकि हाथों पे पोर्शन बिल्कुल चिपके ना। फिर उसके बाद हमें जो है यहाँ पर मैंने देखिए सभी को मैंने बना लिया है। और फिर यहाँ पर मैंने लिया कुछ मूंगफली के दाने, ये कच्चे मूंगफली के दाने हैं। अब इसको हमें जो है बिल्कुल एक लुक इसका बहुत ही अच्छा देना है। तो बस हमें क्या करना है, मूंगफली इसके ऊपर ऐसे रख देना है और बिल्कुल हल्का सा प्रेस करना है कि ताकि मूंगफली अंदर चली जाए और हमें लोई को बिल्कुल भी नहीं दबाना। बिल्कुल इसी तरीके से हमें जो है सभी को लगा लेना है, जिससे ये दिखने में लुक बहुत ही अच्छा लगेगा। और बच्चों को तो ये चीज़ बहुत ही पसंद आती है, बच्चों को इस तरीके से बना के दीजिएगा। देखिए अभी से ही लुक दिखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। और जब ये फ्राई होगा ना तो इसका लुक देखिएगा, ये दिखने में बहुत ही अच्छा और खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से ये बहुत ही क्रिस्पी होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दिखने में इसका लुक कितना प्यारा लग रहा है ना। अब हम चलते हैं इसको फ्राई के लिए। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर पहले से ही तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है और अब हम एक एक करके नाश्तों को इसमें डाल देंगे। तो मेरी कढ़ाई थोड़ी सी बड़ी है, इसलिए मेरा सारा नाश्ता इसमें आ रहा है, तो मैं सभी को इसमें डाल देती हूँ और डाल के हमें इसको बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई करना है। पहले हमें नीचे से बिल्कुल अच्छी तरीके से पका लेना है। और हाँ गाइस, एक चीज़ का ध्यान दीजिएगा, जिस तरफ हमने मूंगफली डाली है ना, उस तरफ आप पहले मत डालिएगा, पहले आप नीचे की साइड से डालिएगा। जब नीचे का साइड पक जाएगा ना, तब उसके बाद इसको आप पलट दीजिएगा। इससे जो है मूंगफली जो है ना निकलेगी नहीं। आप ये चीज़ का बिल्कुल भी ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर मैं सभी को पलट देती हूँ, नीचे से अच्छे से पक गया है तो मूंगफली वाला साइड भी हम पका लेते हैं। फिर उसके बाद हम बिल्कुल अच्छी तरीके से, जब तक इसका कलर चेंज नहीं होगा ना, तब तक हम इसे बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। तो गाइज़, एक बार आप ना ये नाश्ता की रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ये बहुत ही पसंद आएगी। साथ साथ में ये बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएगी। ये दिखने में जितना अच्छा है ना, उससे कई ज़्यादा ये खाने में और भी टेस्टी है। हमने इसे पोहे से बनाया है तो ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी लगता है और अंदर से ये बहुत ही सॉफ्ट होता है, क्योंकि हमने यहाँ पर मैदा का यूज़ किया है ना, बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी ये नाश्ता बनता है। तो गाइज़, ये नाश्ता आपको बहुत ही पसंद आने वाला है, एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और ट्राई करके मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आपका ये नाश्ता कैसा बना। और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का प्रेस ज़रूर ऑल पे कर दें। मेरी इससे हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी। मेरी हर आसान रेसिपी का आप जल्द फ़ायदा उठा पाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कलर नाश्ते का बहुत ही प्यारा हो गया है और अब मैं इन सभी नाश्ता को निकाल लेती हूँ और निकाल के मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा यहाँ पर सुपर टेस्टी सुपर डिलीशियस नाश्ता बनकर रेडी है। इसे बनाना बहुत आसान है, खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। जितना ये दिखने में अच्छा लग रहा है उससे कई ज़्यादा ये खाने में और भी टेस्टी। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा, ट्राई करके मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। इससे मुझे एक मोटिवेट मिलता है, जिससे मैं आपके लिए नई नई रेसिपी और बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपी मैं आपके लिए आसान रेसिपी लाती रहती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़।